हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी को सुप्रभात, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। बच्चों, इलेवेंथ Accountancy में आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं और वो है बैंक समाधान विवरण। स्टूडेंट्स, Bank Reconcilation Statement या बैंक समाधान विवरण व्यापारी के द्वारा बया-, बनाया जाने वाला एक विवरण है। अब ये व्यापारी क्यों बनाता है, आज हम इसी के बारे में जानने वाले हैं। तो आप सभी का आज की क्लास में welcome है। बच्चों, एक व्यापारी के द्वारा प्रतिदिन अनेक व्यवहार किए जाते हैं। वो माल खरीदता है, माल बेचता है, किसी से पैसा प्राप्त करता है, किसी को पैसे का भुगतान करता है, बहुत सारे छोटे-छोटे खर्चे करता है। अब आज के समय में अधिकांश व्यापारी अपने अधिकांश व्यवहार बैंक के माध्यम से करता है, क्योंकि नगद व्यवहार करने में जोखिम होता है, क्योंकि नगद ले जाना, नगद लाना, उसमें चोरी होने का भय, गिर जाने का भय, गुम हो जाने का भय रहता है। इसलिए अधिकांशतः व्यापारी क्या करते हैं कि पैसा जब माल खरीदा जाता है तो भुगतान करने का काम, प्राप्त करने का काम ये चेक के माध्यम से किया जाता है। अब ये चेक क्या होता है, हमारा सभी का बैंक में अकाउंट होता है और बैंक हमें एक चेकबुक प्रोवाइड कराती है। उस चेकबुक के माध्यम से हम बैंक के माध्यम से पैसों का लेन देन कर सकते हैं। तो व्यापारी जब माल खरीदता है तो नगद नहीं देता वो विक्रेता को, क्रेता को या विक्रेता को, और उसको चेक दे देता है। सामने वाला व्यक्ति चेक लेकर बैंक जाता है और उसके बैंक अकाउंट से पैसा ले लेता है। इसी प्रकार से जब माल बेचा जाता है तो सामने वाले से कैश न लेकर के चेक लेता है और वो चेक बैंक में जमा कर दिया जाता है। इस प्रकार से पैसे की प्राप्ति और पैसे का जो भुगतान है ये चेक के माध्यम से होता है। अब चेक के माध्यम से होना, व्यापारी जो भी नगद व्यवहार करता है उन समस्त व्यवहारों का लेखा वो अपनी रोकड़ बही में कर लेता है। अब रोकड़ बही में समस्त व्यवहारों का लेखा तो कर लिया, जैसे हमने द्विस्तंभीय रोकड़ बही बनाई, डबल कॉलम कैश बुक, जिसमें नगद व्यवहारों का लेखा हमने कैश वाले कॉलम में किया और बैंक से रिलेटेड व्यवहारों का लेखा हमने बैंक वाले कॉलम में किया। और महीने के अंत में हम बैंक शेष निकाल लेते हैं। जब पैसा आता है तो डेबिट और जाता है तो क्रेडिट। हमने महीने के अंत में दोनों शेष निकाल ली कि हमारे पास कैश इन हैंड कितना है और कैश एट बैंक कितना है। बच्चों, अब कैश एट बैंक, हमारी रोकड़ बही में कैश एट बैंक जो है, अब उसको प्रमाणित करने के लिए हम, हमारे पास क्या होती है, पासबुक होती है। बैंक के द्वारा हमें एक पासबुक दी जाती है, हमारे खाते की एक प्रतिलिपि। उसमें हम एंट्री करवाते हैं बैंक में जाकर, और उस पासबुक के अंदर जो शेष है महीने के अंत में, उस शेष का और रोकड़ बही के बैंक वाले कॉलम का शेष दोनों मैच होना चाहिए। दोनों यदि सेम है, इसका मतलब कि हमारा व्यवहार सही चल रहा है। हमने जितने चेक जमा किए वो बैंक में जमा हो गए, हमने चेक जितने चेक जारी किए थे उन समस्त चेकों का भुगतान ले लिया गया है। इससे क्या होता है कि दोनों रोकड़ बही के बैंक शेष और पासबुक के शेष दोनों का मिलान हो जाता है। अब क्या होता है, तो महीने के अंत में मिलान हो गया तो तो कोई समस्या है ही नहीं, लेकिन मंथ के एंडिंग में जब व्यापारी अपनी रोकड़ बही कंप्लीट कर लेता है, बैंक शेष निकाल लेता है, फॉर एग्जाम्पल उसके बैंक में शेष पचास हजार रुपये है, अब वो अपने कर्मचारी को भेजता है बैंक में उस अकाउंट की पासबुक लेकर के, और वो पासबुक में एंट्री करवाता है। पासबुक में एंट्री जब करवाता है तो उसे क्या पता चलता है कि पचास हज़ार की जगह उसके बैंक अकाउंट में चालीस हज़ार रुपये ही बैलेंस बचा है, या फिर पचास हज़ार की जगह उसके बैंक अकाउंट में साठ हज़ार रुपये का बैलेंस है। तो ऐसा क्यों? अब इस समस्या का समाधान करने के लिए वह एक स्टेटमेंट बनाता है अलग से, अपनी रोकड़ बही में कोई छेड़छाड़ नहीं करता, न ही पासबुक में छेड़छाड़ कर सकता है। वह एक अलग से स्टेटमेंट बनाता है जिसमें ऊपर लिखता है कि रोकड़ बही के अनुसार बैंक शेष, क्योंकि रोकड़ बही उसने बनाई है तो रोकड़ बही के बैंक वाले कॉलम में कितना शेष दिया है वो लिखता है। उसके बाद उसके द्वारा जितने भी चेक जारी किए गए हैं वो समस्त चेकों का पासबुक से मिलान करता है कि मैंने जितने चेक जारी किए गए हैं वो समस्त चेक इसमें से कट गए हैं या नहीं। अब उसमें से यदि कुछ चेक अभी तक भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुए हैं तो उन समस्त चेकों को वह उस बैलेंस से में जोड़ देता है। उन समस्त चेकों को वह उस रोकड़ बही के बैंक शेष में क्या कर देता है, ऐड कर देता है। क्यों? क्योंकि जब भी उसने चेक जारी किए थे रोकड़ बही के बैंक कॉलम में क्रेडिट साइड में एंट्री, एंट्री करी थी कि भाई हमने माइनस कर दिया। अब आपने रोकड़ बही में माइनस कर दिया, लेकिन वो व्यक्ति चेक लेकर के बैंक में गए ही नहीं है और इसलिए बैंक का शेष माइनस नहीं हुआ। अब जिस तारीख में आप बना रहे हो उस तारीख तक बैंक का शेष में से बैंक में से वो माइनस नहीं हुआ, इसका मतलब आप एक अलग स्टेटमेंट में बताएँगे कि भैया इस तारीख तक वो चेक क्लियर ही नहीं हुआ, मतलब क्लियर मतलब कि वो भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुआ, तो आप उस बैंक का शेष में वापस जोड़ दो।
ठीक है, तो एक काम ये होगा। दूसरा, आपको जितने, फिर आप क्या देखोगे कि आपको जितने भी चेक मिले थे आपने बैंक में जमा करने के लिए जो भेजे थे, तो आपके पास उसकी प्रतिलिपि होगी, काउंटर फाइल होगी। बैंक में जब हम चेक जमा करते हैं, नकद जमा करते हैं, तो जमा पर्ची भरते हैं, जमा पर्ची की जो प्रतिलिपि हमें मिलती है वो उससे हम हमारे पासबुक में मिलान करते हैं कि हमने जितने चेक जमा किए थे वो जमा हुए हैं या नहीं। क्रेडिट, क्रेडिट साइड में हमें दिख जाता है। उसमें से यदि मान लो कुछ चेक जमा नहीं हुए हैं तो वो चेक हम क्या करते हैं, क्योंकि हमने रोकड़ बही के बैंक वाले कॉलम में डेबिट साइड में उनको जोड़ दिया था, लेकिन हम जिस तारीख को बैंक समाधान विवरण बना रहे हैं उस तारीख तक वो जमा नहीं हुआ, तो उन्हें हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो ये दो काम हो गए। हमने जो चेक जारी किए थे वो यदि भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुए तो उन चेक को हम उस बैंक शेष में जोड़ देंगे, और जो चेक हमने संग्रह के लिए भेजे थे वो जिस तारीख को हम बैंक समाधान विवरण बना रहे हैं उस तारीख तक यदि संग्रह नहीं हुए तो उन्हें हम माइनस कर देंगे। ये दो काम हो गए। अब तीसरा काम, तीसरा काम कौन सा है कि जैसे कई बार क्या होता है कि बैंक के द्वारा कोई सा चार्ज ऑटोमेटिक काट लिया जाता है। हम सभी को मालूम है हमारे पास भी जो सेविंग अकाउंट है तो उसमें बैंक कोई सा एटीएम का चार्ज काट लेती है, कोई सा पासबुक का चार्ज काट लेती है, मैसेज का चार्ज काट लेती है, तो पचास रुपये, बीस रुपये, ऐसे सौ रुपये कुछ न कुछ एनुअली बैंक के द्वारा या मंथली चार्ज काट लिए जाते हैं। अब बैंक तो हमारे पास, बैंक में से, बैंक अकाउंट में से माइनस कर देती है, लेकिन हमारी रोकड़ बही में उसकी एंट्री नहीं होती है, और इस कारण से भाई वहाँ का बैलेंस कम हो गया, लेकिन रोकड़ बही में हमने एंट्री न करने से यहाँ का बैलेंस कम नहीं हुआ और ये अंतर होता है। तो हमें क्या करना पड़ेगा कि बैंक ने माइनस कर दिया तो हमें भी माइनस करना पड़ेगा। दूसरी बात, कई बार बैंक हमें बिना बताए हमारे खाते में ब्याज जमा कर देती है और हमें पता ही नहीं चलता है, हमारा बैंक बैलेंस बढ़ जाता है, लेकिन इधर जो रोकड़ बही में हमने जो बैंक वाले कॉलम में तो उस ब्याज को हमने जमा नहीं किया है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, उस ब्याज को रोकड़ बही में ऐड करना पड़ेगा। तो ऐसे कुछ काम होते हैं जिनके कारण से, ऐसे कुछ कारण होते हैं जिन कारण से रोकड़ बही के बैंक शेष और पासबुक के शेष में अंतर आता है, और इन्हीं अंतरों के लिए, इन्हीं अंतरों का पता करने के लिए एक विवरण बनाया जाता है जिसे हम बैंक समाधान विवरण कहते हैं। अब ऐसे कौन-कौन से कारण हैं जिनके कारण बैंक, अ, रोकड़ बही के बैंक शेष और पासबुक के शेष में अंतर आता है, तो वो कौन-कौन से कारण हैं, वो कारणों को हम देखने वाले हैं। उसमें सबसे पहला कारण जो है वो है निर्गमित चेक जो भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुए। देखिए, सबसे पहला कारण, रोकड़ बही के बैंक शेष और पासबुक के शेष में यदि अंतर आ रहा है तो उस अंतर का कारण, पहला कारण, आपने चेक जारी किया, जारी करना, चेक निर्गमित करना, चेक काटना, चेक फाड़ना, इस ये व्यापार की भाषा है। आपने चेक फाड़ के दे दिया, फाड़ के दे दिया मतलब चेकबुक में से आपने चेक फाड़ा, ऐसा नहीं कि चेक के दो टुकड़े कर दिए। चेकबुक होती है उसमें चेक सब लगे रहते हैं, उसमें से चेक फाड़ना पड़ता है, मतलब अलग करना पड़ता है। तो हम किसी को भी यदि चेक दे रहे हैं, मतलब आप भुगतान कर रहे हो, नगद न देकर आप चेक दे रहे हो, आपने चेक फाड़ दिया, या चेक देना या चेक फाड़ना या चेक जारी करना, या फिर उसको हम क्या बोलते हैं, चेक निर्गमित करना। निर्गम, निर्गम मतलब जाना, आपने उसको दे दिया। तो निर्गमित किए गए चेक, आपने सामने वाले को चेक दे दिया कि जाओ मेरे बैंक अकाउंट में से ये पैसे ले लेना, क्योंकि चेक का मतलब होता है बैंक को दिया गया आदेश कि इस चेक राशि में, चेक में लिखी गई राशि का भुगतान संबंधित व्यक्ति को किया जाए। तो निर्गमित किए गए चेक भुगतान के लिए प्रस्तुत ही नहीं हुए। आपने दस हजार रुपए का माल खरीदा और सामने वाले विक्रेता को आपने दस हजार रुपए का चेक दे दिया। अब उसने चेक जेब में रख लिया और भूल गया, वो बैंक में गए ही नहीं। आप, लेकिन आप जैसे ही चेक देते हो उसकी एंट्री आप चेकबुक में तो करते हो, साथ में रोकड़ बही के बैंक शेष में आप बैंक वाले कॉलम के क्रेडिट साइड में एंट्री कर लेते हैं। क्यों? कि रोकड़ बही में जब पैसा आता है तो डेबिट और जाता है तो क्रेडिट होता है। आपने चेक जारी किया मतलब आपके बैंक बैलेंस को आपने कम कर दिया, क्रेडिट में एंट्री कर दी, आपका बैंक बैलेंस दस हजार से कम हो गया, सामने वाला चेक ले गया। अब वो बैंक में जाएगा, बैंक में चेक प्रस्तुत करेगा, तब पासबुक में से वो दस हजार माइनस होगा। यदि वो जाएगा ही नहीं तो कम ही नहीं होगा। अब महीने के अंत में जब हम बैलेंस मिलाते हैं तब हम देखते हैं कि क्या है, दस हजार रुपये हमारे यहाँ पर बैंक पास, बैंक रोकड़ बही के बैंक से इसमें कम है, लेकिन पासबुक में दस हजार ज़्यादा है। इसका कारण जब पता करते हैं तो पता चलता है कि हमने जो चेक निर्गमित किया गया था वो भुगतान के लिए प्रस्तुत ही नहीं हुआ। तो बैंक समाधान विवरण जब बनाते हैं उसमें रोकड़ बही का जो बैंक का शेष होता है उस बैंक शेष में इस दस हजार रुपए को जो चेक आपने निर्गमित किया था भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुआ उसको आप जोड़ देते हैं। पहला कारण हो गया। दूसरा कारण कौन सा है? संग्रह करने हेतु भेजे गए चेक जिनका संग्रहण नहीं हुआ। संग्रह, संग्रह करना मतलब इकट्ठा करना, जमा करना। क्या होता है, जिस प्रकार से आप चेक जारी करते हो उसी प्रकार से आप जब माल बेचते हो तो सामने वाला आपको नगद न दे करके चेक देता है।
जब आपको चेक मिलता है तो चेक को बैंक में जमा कराया जाता है। आप बैंक में जाते हो और एक जमा पर्ची भरते हो, उसमें अपना बैंक अकाउंट लिखते हो और वो चेक नाम, बैंक अकाउंट और चेक का क्रमांक ये सब लिख करके बैंक में जमा कर देते हो। बैंक क्या करती है, उस चेक में जो राशि होती है वो आपके बैंक अकाउंट में जमा कर देती है। अब उसी बैंक का चेक रहता है तो, तो तुरंत जमा हो जाता है, लेकिन किसी अदर बैंक का उसने चेक दिया है तो वो क्लियरेंस के लिए जाता है, किसी मेन ब्रांच में जाता है, वहाँ से क्लियर होकर आता है कि हाँ ये सही है, मिलान होता है उसका, और उसके बाद आपके खाते में आता है, तो उसको दो दिन लग जाता है। ठीक है, अब ये क्या होता है कि कभी-कभी कुछ मिसमैच हो जाता है, ओवर राइटिंग होती है, डेट में कुछ कटा फटा रहता है, या राइट जो साइन में यदि कुछ थोड़ा सा भी इधर उधर होता है तो बैंक फिर उसकी थोड़ी जांच करती है और वो संग्रह होने में टाइम लगता है, मतलब आपके खाते में पैसा आने में समय लगता है। मान लो आपने 25 तारीख को चेक जमा किया और 30 तारीख को आप बैंक समा, आप जब रोकड़ बही पासबुक का मिलान करते हो तो वो 5000 का चेक था, आपने जब चेक जमा करने गए तब रोकड़ बही के डेबिट में आपने एंट्री कर ली कि भाई पाँच हजार रुपये प्राप्त हुए, मतलब आपका बैंक से पाँच हजार से आपने रोकड़ बही में बढ़ा दिया। लेकिन जो चेक आपने बैंक में जमा किया था 25 को जमा किया था, 30 तारीख को आप मिलान कर रहे हो, 30 तारीख तक अभी 5 दिन वो रास्ते में ही घूम रहा है, वो आपके बैंक अकाउंट में पैसा अभी जमा नहीं हुआ और इस कारण से पासबुक में आपका 5000 जमा नहीं हुआ, लेकिन रोकड़ बही में आपने 5000 जमा कर दिया, मतलब रोकड़ बही का बैलेंस ज़्यादा बता रहा है और पासबुक का बैलेंस कम बता रहा है। ये अंतर होता है और इसी अंतर के कारण को आपको बैंक समाधान विवरण में लिखना है कि चेक संग्रह हेतु भेजा किंतु संग्रह नहीं हुआ, ये कारण होता है। ठीक है, ये दो कारण हो गए। तीसरा कारण क्या है, बैंक द्वारा ग्राहक के खाते से नाम किए गए शुल्क, नाम करना मतलब डेबिट करना। तो क्या होता है, बैंक के द्वारा कई बार हमारे से शुल्क ले लिया जाता है और वो शुल्क ऑटोमेटिक सिस्टम से जनरेटेड होता है, वो कट जाता है। तो हमारे पासबुक में से पैसा ऑटोमेटिक कट गया, तो हमारा जो पासबुक का बैलेंस कम हो गया, लेकिन हमने रोकड़ बही में उसकी एंट्री नहीं करी। जब मंथ के एंड में जब हम एंट्री करते हैं पासबुक में, तब हमें पता चलता है कि बैंक के द्वारा चार्ज काटा गया है और वो चार्ज की एंट्री रोकड़ बही में नहीं होती है। तो बैंक ने माइनस किया है तो हमें भी वो शुल्क को हमारे रोकड़ बही में से क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। तो ये तीन कारण हो गए। चौथा कारण है बैंक खाते में सीधी जमा की गई राशि। तो कई बार क्या होता है कि किसी कस्टमर को हमने माल बेचा।
और उसने बोला मैं आठ दिन बाद आपको पेमेंट करूंगा। अब आठ दिन बाद उसने हमें पैसा नहीं दिया और क्या किया, हमने जो उसको बिल दिया था उस बिल में जो अकाउंट नंबर जो था उस अकाउंट नंबर में सीधे उसने पैसा ट्रांसफर कर दिया, हमें बताया, बताया भी नहीं और उसने हमारे बैंक खाते में सीधे पैसा जमा कर दिया। अब बैंक के पासबुक में पैसा आ गया, लेकिन रोकड़ बही में हमें पता ही नहीं, इसलिए हमने रोकड़ बही में वो पैसा जोड़ा ही नहीं, डेबिट ही नहीं किया है। और इस कारण से पासबुक में बैलेंस ज़्यादा है और रोकड़ बही में बैलेंस कम है। जब मंथ के एंड में हम जब बैलेंस निकालते हैं तब हमें पता चलता है कि अरे ये पासबुक में पैसा जमा हुआ है, लेकिन हमारे रोकड़ बही में हमने जमा नहीं किया है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, रोकड़ बही में भी वो पैसा जमा करना पड़ेगा। ये हमें बैंक समाधान विवरण में बताना पड़ेगा। फिर है बैंक द्वारा संग्रहित ब्याज और लाभांश। ब्याज वाली बात तो बता दी है कि बैंक कई बार ब्याज देती है। इसी प्रकार से जैसे हम किसी कंपनी के शेयर खरीदते हैं तो बैंक के द्वारा वो लाभांश को कलेक्ट किया जाता है और हमारे खाते में जमा किया जाता है। तो बैंक उसको खाते में जमा कर देती है, लेकिन हमारे रोकड़ बही में उसकी एंट्री नहीं होती, तो हमें उसकी एंट्री करना पड़ती है। और एक ग्राहक की ओर से बैंक द्वारा प्रत्यक्ष भुगतान, ग्राहक मतलब व्यापारी की ओर से भी व्यापारी किसी को भुगतान करता है, उसके बजाय व्यापारी की तरफ से बैंक उसको भुगतान करती थी। जैसे मान लो प्रत्येक एवरी मंथ हम बिजली का बिल भरते हैं, ठीक है, तो भाई हर महीने कहाँ बिल भरने जाएंगे और कौन ध्यान रखेगा, क्योंकि व्यापारी को बहुत सारे काम रहते हैं, तो वो जनरली ध्यान नहीं रहता है उनको, और जब डेट निकल जाती है तो फिर उनको पेनाल्टी लग जाती है। अब भाई सामान्य आदमी के पास तो पैसा रहता है तो भरता है, वो अपने बजट के अनुसार चलता है, लेकिन व्यापारियों के अकाउंट में तो पैसा रहता है तो केवल उनको भरना रहता है। तो वो क्या करते हैं, बैंक को ये अधिकार दे देते हैं, ऑटो डेबिट सिस्टम, मतलब वह बैंक को एक फॉर्म साइन करके दे देते हैं कि एवरी मंथ हमारा जो भी बिजली का बिल आता है, टेलीफोन का बिल आता है, हमारी मान लो कोई सी किस्त है, तो ये ऑटोमेटिक आप हमारे अकाउंट से भुगतान कर दिया करें। तो ग्राहक की अनुमति से, ग्राहक की ओर से, मतलब ग्राहक की अनुमति से बैंक के द्वारा प्रत्यक्ष भुगतान सामने वाले को कर दिया जाता है। तो बैंक ने भुगतान कर दिया, आपका बिल भर दिया, लेकिन किस तारीख को बैंक ने भरा हुआ आपको नहीं मालूम है ना। आप आपकी रोकड़ बही में कब एंट्री करेंगे, तब आप जब आप पासबुक में एंट्री करवाएंगे तब पता चलेगा कि इस तारीख को बैंक ने भुगतान किया है। उसी तारीख में आपको आपकी रोकड़ बही में भी एंट्री करना पड़ेगी, इस तारीख को बिल भरा गया, क्योंकि रोकड़ बही आप बना रहे हो, पासबुक बैंक बना रही है, और इसीलिए दोनों के लेखों में समय का अंतराल हो सकता है। समय, यहाँ पर समय का अंतराल है, अभिलेखन में समय का अंतराल। जब हम लिख रहे हैं तो बैंक पहले लिख लेती है, हम बाद में लिखते हैं, या फिर आप पहले लिख लेते हैं, बैंक बाद में लिखती है, ऐसा। और ये समय के कारण इनमें बैलेंस में दूरी होती है, मतलब बैलेंस में अंतर आता है।
फिर है जमा कराए गए चेक, बट्टा कराए गए विपत्रों का अनादरित होना। भाई आपने किसी व्यक्ति ने आपको चेक दिया या फिर किस आपको विपत्र दिया, विपत्र मतलब बिल रिसीवेबल। आप जैसे आपने किसी व्यापारी को माल बेचा, सामने वाले ने आपको नगद भी नहीं दिया और चेक भी नहीं दिया, उसके बजाय आपको एक उसने वचन पत्र दिया जिसको हम बोलते हैं प्राप्त विपत्र। उसने वचन पत्र में लिख कर दे दिया कि मैं आपको दो महीने के अंदर ये पैसा दो महीने में दूंगा। अब आपको तो अभी पैसे की जरूरत है, तो आपने क्या किया, उस विपत्र को आपका जिस बैंक में अकाउंट है उस बैंक में गए और उस बैंक में जाकर उस विपत्र को भुना लिया। भुना लेना मतलब जैसे मान लो पाँच हजार का विपत्र है तो आपने बैंक में दिया, बैंक आपको पाँच हजार दे देगी, लेकिन एक परसेंट डिस्काउंट काट लेगी। भाई आपको कोई यदि पैसा एडवांस दे रहा है क्योंकि दो महीने बाद बैंक को तो मिलने वाला है, तो बैंक क्या करती है, एक परसेंट डिस्काउंट काट लेती है। मतलब बैंक ने पचास रुपये काट लिए और चार हजार नौ सौ पचास रुपये आपको दे दिया। अब बैंक ने तो आपको पैसा दे दिया, आपको मिल गया, विपत्र बैंक के पास है। दो महीने के बाद जब सामने वाला विक्रेता आपको जब पेमेंट करेगा तो वो बैंक को सीधा पेमेंट करेगा, लेकिन दो महीने के बाद भी यदि सामने वाले व्यक्ति ने उस विपत्र की राशि का भुगतान नहीं किया तो बैंक क्या करती है, आपके अकाउंट से वो पैसा ऑटोमेटिक डेबिट कर लेती है, क्योंकि आपने भुनाया है उसको। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि आपको पता ही नहीं कि आपके बैंक से पैसा कट गया है और आपने रोकड़ बही में भी उसको माइनस नहीं किया है। जब एंट्री होती तब पता चलता है, तब हमें क्या करना पड़ता है कि हमें भी हमारी रोकड़ बही में से उसे माइनस करना पड़ता है। तो ये तो थे कुछ कारण। कितने कारण हमने देखे, ये पांच छह कारण देखे जिन कारणों से रोकड़ बही के बैंक शेष और पासबुक के शेष में अंतर होता है। ये प्रश्न परीक्षाओं में आता है कि रोकड़ बही और पासबुक के शेष में अंतर का कारण लिखिए, तो हमें वो कारण लिखना पड़ेगा। अब अगला पॉइंट है अशुद्धियों के कारण। भाई ये तो समय था, समय के कारण दोनों में अंतर हो रहा था, मतलब या तो बैंक पहले एंट्री कर लेती है, हम बाद में करते हैं, या फिर हम पहले एंट्री कर लेते हैं, बैंक बाद में करती है, और ये समय के अंतर के कारण उनमें अंतर आता है। अब दूसरा कारण है अशुद्धि, मतलब या तो व्यापारी के द्वारा गलती होती है अभिलेखन में, या तो बैंक के द्वारा अभिलेखन में गलती होती है। इन दोनों कारणों से भी रोकड़ बही के बैंक शेष और पासबुक में अंतर आता है। तो फर्म द्वारा लेन देन के अभिलेखन में त्रुटि, फर्म मतलब व्यापारी के द्वारा लेन देन का जब रिकॉर्ड किया जाता है, लेन देन को जब पुस्तकों में लिखा जाता है, तब उस पर कोई गलती हो जाती है। जैसे चेक जमा कराने संबंधी प्रविष्टि में त्रुटि या योग में गलती आदि के कारण कई बार रोकड़ बही द्वारा प्रदर्शित शेष बैंक पासबुक द्वारा दर्शाए गए शेष में अंतर आ जाता है। तो आप पचास, पाँच सौ रुपए का चेक है, आपने पचास रुपए लिख दिए या पांच हजार लिख दिए, तो ये ऐसी गलतियां अकाउंटेंट से हो सकती है। भाई पांच हजार का चेक था तो चेक तो पांच हजार का बैंक में जाएगा तो बैंक में पांच हजार आएगा, लेकिन आपने जब रोकड़ बही में एंट्री कर दी तो आपने एक शून्य कम कर दिया, पांच सौ का ही चेक प्राप्त किया, तो आपकी रोकड़ बही में पांच सौ रुपए आए जबकि वहां पांच हजार रुपए जमा हो गए, तो ऑटोमेटिक आपका तो अंतर आने वाला है। ये त्रुटि के कारण अंतर आ रहा है। फिर है बैंक द्वारा लेन देन के अभिलेखन में त्रुटि। वे बैंक से भी गलतियां हो सकती है। बैंक से क्या गलती हो सकती है कि बैंक को डेबिट करना था तो क्रेडिट कर देगी, क्रेडिट करना था तो डेबिट कर देगी, ऐसी कंडीशन में भी वहां पर अंतर आ जाता है। तो ये समस्त जो कारण थे कि बैंक के द्वारा, आ, मतलब एक समय के द्वारा और एक अशुद्धियों के कारण लेन देनों के अभिलेखन में क्या हो जाती है, आ, अंतर आता है। रोकड़ बही के बैंक शेष और पासबुक के शेष में अंतर आता है। अब हम एक उदाहरण देखेंगे, बैंक समाधान विवरण का Format भी देखेंगे कि किस प्रकार से बैंक समाधान विवरण बनाया जाता है। जैसे देखो, एक प्रश्न है हमारे सामने, एग्जाम्पल दिया गया है। श्री विनोद के व्यवसाय के निम्न विवरण के आधार पर 31 मार्च 2017 को बैंक समाधान विवरण बनाइए। 31 मार्च 2017। सबसे पहली बात, बैंक समाधान विवरण एक निश्चित तारीख को बनाया जाता है। निश्चित तारीख मतलब आप मंथ के एंड में, 31 मार्च है, मार्च के एंड में आप बैंक समाधान विवरण बना रहे हैं, तो तारीख 31 मार्च को आप बैंक समाधान विवरण बना रहे हैं। आपने क्या देखा, आपके पास जो कैश बुक है, कैश बुक के बैंक वाले कॉलम में शेष आपका पचास हजार है। मतलब आप विनोद कुमार है, आपके पास जो रोकड़ बही कैश बुक बनी हुई है, डबल कॉलम कैश बुक, उसमें आपने बैंक का बैलेंस देखा तो आपके बैंक के बैलेंस कितना है, पचास हजार रुपया है। फिर आपने जब पासबुक देखी तो पासबुक में आपको अंतर मिल रहा है, पासबुक और रोकड़ बही का जो शेष दोनों में मिलान नहीं हो रहा है, अंतर आ रहा है। तो इस कारण से आप एक बैंक समाधान विवरण बनाते कि क्या कारण है अंतर का। तो सबसे पहले तो आपने रोकड़ बही के अनुसार आपका बैंक शेष कितना है, फिफ्टी थाउजेंड है। फिर आपने पता किया तो आपको पता चला कि आपने छह हजार रुपए के चेक एक कस्टमर को दिया था, जो कि अभी तक वो भुगतान के लिए बैंक में नहीं ले गया, इसलिए ये जो चेक है इस बैलेंस में क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, क्योंकि आपने पहले माइनस कर दिया था, चेक जारी किया मतलब माइनस किया था, लेकिन अभी तक प्रस्तुति नहीं हुआ, इसलिए उसको वापस जोड़ लो।
ठीक है। फिर आपने आठ हजार रुपए, बैंक ने आठ हजार रुपए का लाभांश संकलित कर फर्म के खाते में जमा कर दिया। भाई आपने किसी कंपनी के शेयर खरीदे थे और उन शेयर्स पर आपको लाभांश मिला, तो आपके बैंक अकाउंट में वो लाभांश जमा हो गया, लेकिन आपको पता ही नहीं चला, तो बैंक अकाउंट में जमा हो गया, आपने जमा नहीं किया, तो आप क्या करेंगे, आप भी आपके इस अकाउंट में क्या करेंगे, उसको ऐड कर लेंगे। ठीक है। तीसरा, चौथा क्या है, चार सौ रुपए के बैंक शुल्क की प्रविष्टि भी रोकड़ बही में नहीं हुई। मतलब बैंक ने चार सौ रुपए का चार्ज काट लिया, काट लिया मतलब आपके बैंक खाते में से माइनस कर लिया, लेकिन आपने रोकड़ बही में से माइनस नहीं किया, इसलिए आपको भी रोकड़ बही में से क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। फिर है छह हजार रुपए का एक चेक बैंक में जमा किया गया था। आपने किसी को माल बेचा, सामने वाले ने आपको चेक दिया, उस चेक को आपने बैंक में जमा किया, लेकिन इकतीस मार्च तक वो चेक आपके बैंक खाते में जमा ही नहीं हुआ, वो पैसा आया ही नहीं। आपको जब चेक मिला आपने उसी दिन रोकड़ बही में एंट्री कर ली और आपका बैंक बैलेंस बढ़ा लिया, लेकिन रियल में तो पासबुक में वो पैसा जमा ही नहीं हुआ। इसलिए इसको हम क्या करेंगे, तो आपके रोकड़ बही में आपने ऐड कर लिया था लेकिन बैंक में जमा नहीं हुआ, और इसलिए आप क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। भाई बैंक के ऊपर जो प्रभाव पड़ा है वो आपको करना है। आपने छह हजार के चेक जारी किए थे तो आपकी रोकड़ बही में से माइनस कर दिया, बैंक में माइनस हुआ नहीं हुआ तो प्लस करो, बैंक में तो बैंक में से माइनस नहीं हुआ ना, इसलिए प्लस कर दो। यहां पर आपने आपकी रोकड़ बही में जमा कर दिया, लेकिन पासबुक में बैंक में जमा नहीं हुआ, जमा नहीं हुआ मतलब आप उसको माइनस कर दो। बैंक पर फर्क क्या पड़ा है ये आपको देखना पड़ेगा। भाई आपने यहां माइनस किया लेकिन बैंक में माइनस नहीं हुआ, इसलिए उसको प्लस करो। आपने यहां प्लस किया लेकिन बैंक में प्लस नहीं हुआ, इसलिए माइनस करो। मतलब बैंक के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ रहा है, बैंक में माइनस हो रहा है तो माइनस करेंगे, बैंक में प्लस हो रहा है तो प्लस करेंगे। आपको यह ध्यान रखना है। तो आपने यहां से आपने चेक जारी कर दिया, आपने रोकड़ बही में से माइनस कर दिया, लेकिन वहां पासबुक में से माइनस हुआ क्या, नहीं हुआ, मतलब वहां प्लस है तो प्लस रखो। आपने यहां से चेक जमा करने के लिए भेजा, आपने यहां जोड़ दिया, लेकिन वहां जुड़ा क्या, नहीं जुड़ा, इसलिए आप उसको माइनस कर दो। और बैंक के द्वारा जो कार्य किया गया, भाई बैंक ने चार्ज काट लिया है तो आप भी आपके पासबुक में से माइनस करो। बैंक ने ब्याज जमा किया तो आप भी जमा कर लो। बस ये बैंक समाधान विवरण, और आपको पता चल जाएगा रोकड़ बही के बैंक से, से आप पासबुक के शेष की तरफ पहुंच जाओगे। इसका देखो सॉल्यूशन भी दिया है नीचे, किस प्रकार से बनाया जाएगा, देखिए ये उसका हल है, आपको इस प्रकार से बनाना है।
सबसे पहले क्या दिया है, 31 मार्च, भाई हम एक निश्चित तारीख को बनाएंगे, मतलब कौन सी तारीख को बना रहे, 31 मार्च 2017 को श्री विनोद का बैंक समाधान विवरण। एक कॉलम क्रमांक आ गया, विवरण आ गया, प्लस और माइनस, राशि में प्लस और माइनस। सबसे पहला पॉइंट लिखेंगे रोकड़ बही के अनुसार शेष। ये रोकड़ बही के अनुसार कौन सा शेष है भैया? रोकड़ बही के अनुसार ये बैंक शेष है। रोकड़ बही के अनुसार बैंक शेष, और बैंक शेष भी कौन सा, डेबिट शेष है। ये रोकड़ बही में बैंक के कॉलम का डेबिट का जो शेष होगा वो शेष कितना है, पचास हजार है। मतलब आपके बैंक खाते में पचास हजार रुपए है। ये बता रहा है कि आपके बैंक खाते में पचास हजार रुपए है, इसलिए हमने प्लस में लिखा। अब आपने चेक जारी किया था लेकिन भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुआ, आपने आपकी रोकड़ बही में से माइनस किया था लेकिन पासबुक में से माइनस हुआ क्या, नहीं हुआ, तो आप उसको प्लस करो, ये छह हजार प्लस कर दिया। ब्याज की रकम बैंक खाते में जमा, बैंक ने ब्याज जमा किया, आप भी आपकी रोकड़ बही में जमा कर लो। बैंक ने शुल्क काटा, आप भी, फिर कौन सा है, छह हजार रुपए। आपने चेक संग्रह के लिए भेजा था लेकिन अभी तक संग्रह नहीं हुआ, बैंक में प्लस नहीं हुआ, माइनस कर दो, और चार सौ रुपए बैंक के द्वारा चार्ज काटा गया। अब इसको जोड़ेंगे, पचास, छह छप्पन और आठ चौसठ हजार रुपए प्लस हुआ और छह हजार चार सौ माइनस, मतलब सत्तावन हजार छह सौ रुपए ये जो है, ये सत्तावन हजार छह सौ ये क्या है, ये बैंक की पासबुक के अनुसार क्रेडिट शेष है। ये बैंक की पासबुक के अनुसार क्रेडिट का शेष आ गया। यदि आपका रोकड़ बही में बैंक शेष डेबिट होगा तो पासबुक में क्रेडिट शेष होगा, ठीक है। तो बैंक पुस्तिका के अनुसार शेष कितना आ गया, सत्तावन हजार छह सौ रुपए। अब देखिए यहाँ पचास हजार है और यहाँ सत्तावन हजार छह सौ है, सात हजार छह सौ का अंतर आ रहा है। जब ऑडिटर चेक करने आता है तो देखता है कि आपकी रोकड़ बही में पचास हजार है इकतीस मार्च को, आपकी पासबुक में सत्तावन हजार छह सौ है, भैया सात हजार छह सौ कहाँ गया? तो आप क्या बताते हो कि भैया चौदह हजार रुपए के चेक और एक छह हजार चार सौ रुपए के चेक, चौदह हजार रुपए हमने माइनस कर दिया था, चेक जारी किया था, है ना, लेकिन वो माइनस नहीं हुआ बैंक में से, बैंक के द्वारा ब्याज जमा किया गया, फिर हमने चेक जमा करने के लिए भेजा था लेकिन जमा ही नहीं हुआ, और बैंक के द्वारा जो शुल्क काटा था वो माइनस नहीं हुआ, तो इसका जो अंतर आएगा प्लस और माइनस का वो आएगा सात हजार छह सौ रुपये।
पता बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हमें क्या करना है, बैंक समाधान विवरण बनाना है। ये स्टेटमेंट अलग से बनाया जाता है ऑडिटर को दिखाने के लिए, क्योंकि ऑडिटर ये देखता है कि आपकी रोकड़ बही में पचास हजार है और आपके पासबुक में सत्तावन हजार छः सौ है, तो ये सात हजार छः सौ के अंतर का आपको जवाब देना है और वो जवाब आप इस पॉइंट्स में, ये चार जो पॉइंट है इसके आधार पर आप देते हो। ठीक है, तो ये रोकड़ बही के बैंक शेष और पासबुक के शेष में दोनों में अंतर के कारण और एक हमने एग्जाम्पल देखा। ठीक है, कल हम कल के क्लास में इसके जो क्वेश्चन आंसर है उसको हम करने वाले हैं। ठीक है, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।